Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। देखो, वैसे तो आप सभी को पता है कि railway में ना तो पिछले पाँच साल से कोई नई वैकेंसी आई है, पुरानी जो वैकेंसीज है उनको भी घटाया जा रहा है, वेटिंग को क्लियर करके नई वैकेंसी को प्रभावित किया जा रहा है और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसके कारण नई वैकेंसी प्रभावित हो रही है। अब इसी कड़ी में एक और नोटिस यहाँ पर railway ने जारी किया है जो आपका कैडर मर्जर को लेकर है। समय-समय पर railway क्या करता है कि अपनी बहुत सारी पोस्ट को मर्ज कर देता है। <clears throat> जैसे आप लोगों ने देखा टीटी और टीसी की जो पोस्ट थी उसको कमर्शियल डिपार्टमेंट में ही मर्ज कर दिया गया था, इसलिए जो टीटी की वैकेंसी है वो ओपन मार्केट में देखने को नहीं मिलती है। तो एक अच्छी पोस्ट थी, पहले टीटी की वैकेंसी आती थी, बहुत सारे स्टूडेंट दिल लगा के तैयारी करते थे, अच्छी रेपुटेटेड पोस्ट मानी जाती थी, सैलरी भी अच्छी होती थी, लेकिन वो पोस्ट मर्ज कर दी गई है, उसको प्रमोशन के द्वारा भरा जाता है। तो railway क्या करता है, अपनी सहूलियत के हिसाब से उनको लगता है कि जिस पोस्ट की आवश्यकता नहीं है उसको मर्ज कर देता है या फिर ख़त्म कर देता है। जैसे हाल फिलहाल में गेटमैन की पोस्ट को ख़त्म किया गया है, Group-D में और भी धीरे धीरे पोस्ट खत्म हो रही है, जैसे आउटसोर्सिंग के जरिए बहुत सारे काम कराए जा रहे हैं। तो ये कैडर मर्जर का जो नोटिस आया है ये भी नई वैकेंसी को प्रभावित करेगा और अगर आप नई वैकेंसी का इंतजार कर रहे हैं तो आपके लिए तो ये बुरी खबर होगी, और जो एम्प्लॉय railway में पहले से काम कर रहे हैं उनके लिए अच्छी खबर भी हो सकती है, क्योंकि जब कैडर मर्जर होता है तो प्रमोशन के चांसेस बढ़ते हैं। जैसे टीटी वगैरह को जब मर्ज किया गया था कमर्शियल में तो प्रमोशन करके ही टीटी बनाए जाते हैं, तो बहुत सारे एम्प्लॉयज़ को फ़ायदा भी मिला था। तो सभी चीज़ों के दो पहलू होते हैं, कुछ पॉजिटिव होते हैं, कुछ नेगेटिव होते हैं। लेकिन अभी जो देश में बेरोजगारी है, जो स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो बहुत बुरी खबर है कि बहुत सारी Group-D Technician की पोस्ट को मर्ज किया जा रहा है। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम जाके नोटिस को देख लेते हैं और कौन-कौन सी पोस्ट को मर्ज किया जा रहा है वो भी देख लेते हैं। उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अपकमिंग जो वैकेंसीज है उसके लिए हम गाइडेंस सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, उस पर काम चल रहा है और बहुत जल्दी आपको वीडियोस मिलेंगे। Best book, best test series, best YouTube channel, free of cost content आपको कहाँ से मिलेगा, सारी जानकारी आपको दी जाएगी। तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो स्क्रीन पर आपको एक नोटिस यहाँ पे दिखाई दे रहा है, government of India ministry of railway के द्वारा ये 8 अगस्त 2023 को जारी हुआ है। सब्जेक्ट में देखिए मर्जर ऑफ कैडर, ये इनका पूरा सब्जेक्ट है। इसको एक बार पढ़ते हैं फिर बताता हूँ आगे इसमें क्या दिया गया। In order to optimally utilize the manpower in view of changes in technology, working system and redundancies, review of manpower uh, requirement is done from time to time. Accordingly, board has desired to formulate an action plan for integrating aligned cadre in department. यानी कि पूरी मैन पावर को यूज करने के लिए टेक्नोलॉजी के साथ समय-समय पर जो है बहुत सारी पोस्ट को मर्ज किया जाता है, इंटीग्रेट किया जाता है। उसी के रिगार्डिंग इन्होंने कहा it is requested to furnish the proposal and suggestion for integrating cadre, यानी कि इसी के लिए एक प्रपोजल दिया जा रहा है कि कैडर मर्जर को जो है उस पर विचार किया जाए to ensure effective utilization of skill, यानी कि स्किल का जिससे हम पूरा उपयोग कर सके, बैलेंस वर्कलोड, वर्कलोड को बैलेंस कर सके ऑफ डिफरेंट कैडर, ठीक है, so that they can be optimally utilise and may yield better promotional avenues also, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि प्रमोशन के चांसेस भी बढ़ते हैं, तो वो भी इन्होंने यहाँ पे बात बोली है। पुराना नोटिस नहीं है, 8/8/2023 का नोटिस है। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि कौन कौन सी पोस्ट के लिए यहाँ पे ये प्रपोजल रखा गया है। एक नंबर से स्टार्ट करेंगे। देखो सबसे पहले यहाँ पे Group-D की ही पोस्ट है एक नंबर पे, और कौन सी पोस्ट है आपकी, असिस्टेंट ब्रिज वाली, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर असिस्टेंट पीवे है, असिस्टेंट पीवे ये Group-D में नहीं है चलो, लेकिन उसके बाद 5 नंबर पर ट्रैक मशीन वाली है, असिस्टेंट ट्रैक रिकॉर्डर है, वर्क्स वाली है। तो यहाँ पे क्या है, Group-D की भी पोस्ट है, उसके अलावा और भी बहुत सारी पोस्ट आपको देखने को मिलेगी। जूनियर इंजीनियर की पोस्ट भी इसमें शामिल की गई है, JE ब्रिज, JE डिजाइन, ठीक है, JE पीवे, तो JE की पोस्ट भी यहाँ पर है जिनको मर्ज करने की बात कही जा रही है। आगे बढ़ेंगे तो आगे आप देख सकते हैं सीनियर सेक्शन इंजीनियर की भी पोस्ट इसमें इंक्लूड की गई है। इस पर विचार किया जाएगा, जितनी पोस्ट का इनको लगेगा कि मर्ज करके काम चल सकता है उसको ये लोग मर्ज करेंगे। टोटल मैं आपको बता दूं 155 पोस्ट को यहाँ पे रखा गया है। देखो इसमें Technician की कितनी सारी पोस्ट है, Technician ग्रेड 1, ठीक है, ये देखो इलेक्ट्रिकल ड्राइंग, सारी यहाँ पे Technician की पोस्ट भी है। एक और लिस्ट भी है यहाँ पर ये, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं SSC। कहने का मतलब क्या है कि इसमें आपके Group-D भी है, Technician भी है, JE भी है, सीनियर सेक्शन इंजीनियर भी है, इनकी पोस्ट को मर्ज करने की बात कही जा रही है। तो अगर बात करें इसके पॉजिटिव पॉइंट की, तो एम्प्लॉयज़ जो railway में काम कर रहे हैं उनके लिए थोड़ा सा पॉजिटिव भी है। बाकी ओपन मार्केट की वैकेंसी का अगर आप वेट कर रहे हैं तो आपके लिए नेगेटिव न्यूज़ है। क्यों? क्योंकि देखो ओपन मार्केट में जो वैकेंसी आती है उस पर इसका डायरेक्ट प्रभाव पड़ेगा। वो कैसे पड़ेगा वो भी आपको बता देता हूँ। जब अगर मान लो कि 3-4 पोस्ट अगर मर्ज हो जाती है, सिंपल सा आपके सामने एग्जाम्पल है टीटी वाला। टीटी की पोस्ट ओपन मार्केट में नहीं आती है। क्यों नहीं आती? क्योंकि वो मर्ज हो चुकी है, प्रमोशनल कोटे के द्वारा भरी जाती है। तो अगर कोई पोस्ट मर्ज कर दी जाती है तो वहां पर उसकी ओपन मार्केट की वैकेंसी या तो बिल्कुल खत्म ही हो जाती है या फिर कम हो जाती है। तो सीधा सीधा इंपैक्ट पड़ेगा ओपन मार्केट की वैकेंसी पर। बाकी आपके इस बारे में क्या राय है, क्या विचार है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।